अगर फ्रेंड्स आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी A23 5G है या फिर इस डिवाइस को आप चाहते हो परचेज करना, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकती है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको बताया इसी फोन के top 55 plus tips and tricks और बेस्ट अमेजिंग हिडन फीचर, जिनका यूज करके इस फोन को और भी अच्छी तरीके से आप यूज कर सकते हो। ऐसे फीचर आपको इस फोन के अंदर देखने को मिलते हैं जो कि काफी यूनिक फीचर आपको इस फोन के अंदर मिल जाएंगे। तो चलिए उन फीचरों के बारे में इस वीडियो के अंदर विस्तार से जानते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप कॉल बैकग्राउंड को अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। यहाँ पे जब भी कोई कॉल वगैरह आपके फोन पर आती है, आप चाहे किसी भी वीडियो को सेट कर सकते हो, किसी भी फोटोज वगैरह को कॉल बैकग्राउंड के लिए लगा सकते हो। तो उसको लगाने के लिए आपको डायलर ओपन करना है, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको setting में आ जाना होगा। आपको देखने को मिलेगा कॉल बैकग्राउंड, इस पर क्लिक करके आप किसी भी बैकग्राउंड को बदल सकते हो। जब आप बैकग्राउंड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे चार वीडियोस आपके सामने नजर आएंगे। यहाँ से किसी भी वीडियो को आप इस तरह से प्ले करके चेक कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो यहाँ से आप डायरेक्टली क्लिक कीजिए, आपकी कॉल बैकग्राउंड के लिए ये वीडियो सेट हो जाएगी। जब भी कॉल आएगी तो इस तरह का वीडियो आपको स्क्रीन पर देखने को मिलेगा। अगर चाहें तो यहाँ पे आप वीडियो को भी ऐड कर सकते हो, जो भी आपकी गैलरी में वीडियो है। तो उसको लगाने के लिए प्लस के आइकन पर जाना होगा। गैलरी के लिए आप जब सेलेक्ट करेंगे तो आप गैलरी में आ जाएंगे, जो भी फोटो एंड वीडियो आपकी गैलरी में यहाँ से आके आप सेट कर सकते हो कॉल बैकग्राउंड के लिए। आप यहाँ इस फोन के अंदर एक बैकग्राउंड केवल एक नंबर के लिए भी बदल सकते हो। तो उसको बदलने के लिए आप अपनी डायलर को फिर से ओपन कीजिए, यहाँ कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके उस कॉन्टैक्ट पर क्लिक कीजिए जिसका आप कॉल बैकग्राउंड बदलना चाहते हो। तो इस तरह से क्लिक करने पे आपको आई बटन पर क्लिक करना है, यहाँ एडिट पर क्लिक करना होगा। जिसके बाद आप यहाँ व्यू मोर पर क्लिक करके स्क्रॉल डाउन कीजिए, नजर आएगा कॉल बैकग्राउंड। यहाँ क्लिक करके किसी भी वीडियो को आप यहाँ पे लगा सकते हो, चाहे आप इन बैकग्राउंड में से ही सेट कर सकते हो या फिर गैलरी से भी आप लगा सकते हो, फोटो को भी सेट कर सकते हो। यहाँ पे चाहे तो एक नंबर की केवल रिंगटोन भी आप बदल सकते हो, तो जिसके लिए आपको यहीं पर देखने को मिलेगा रिंगटोन। यहाँ क्लिक करके एक ही नंबर की रिंगटोन आपकी चेंज हो जाएगी। चाहे तो आप वाइब्रेट पैटर्न का भी आप यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, उसको भी आप बदल सकते हो। किसी एक नंबर का वाइब्रेट अलग तरीके फील करना चाहते हो आप, तो आप वो भी ऑप्शन मिल जाएगा, उसको भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, वो भी तीन अलग अलग तरीके से आप इस फोन के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग को कर सकते हैं, जिसके लिए आपको पहले डायलर ओपन करना है, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके setting में चले जाना है। आप कॉल रिकॉर्ड पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑटो रिकॉर्ड कॉल का। इसको ऑन करके कंफर्म कीजिए, सभी नंबर की ऑटो कॉल रिकॉर्ड ऑन हो जाएगी। अगर आप चाहते हो इस फोन में केवल उन नंबर की कॉल रिकॉर्ड होना जो कि फोन के अंदर सेव नहीं हो, उनकी ऑटो हो जाए, तो आप वो भी सेट कर सकते हो, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक कीजिए और इसके लिए आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। अब केवल उन नंबर की कॉल रिकॉर्ड होगी इस फोन के अंदर जो फोन में सेव नहीं होंगे। अब केवल आपके दो चार प्राइवेट नंबर है, चाहे उनकी ही केवल कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं इस फोन के अंदर, जिसके लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ जाना होगा। आप कॉन्टैक्ट में से उन नंबर को सेट कर सकते हैं जिसकी आप कॉल रिकॉर्डिंग को करना चाहते हैं। चाहे तो आपके कॉन्टैक्ट में वो नंबर नहीं है तो आप चाहे तो अपने डायलर से भी यहाँ से ऐड करके आप उसको कर पाओगे। तो यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ से नंबर को इस तरह सेट करके आप प्लस के आइकन पर क्लिक कर लीजिए।
वो नंबर यहाँ पे ऐड हो जाएगा जिसके आप कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ से कर पाएंगे। अब जो भी नंबर यहाँ लिस्ट में आपको देखने को मिलेंगे उनकी भी केवल कॉल रिकॉर्ड इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्प्लिट स्क्रीन का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब एक ही स्क्रीन पर दो ऐप्स को आप सेम टाइम में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप यूट्यूब के साथ किसी और भी ऐप्स को यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जिसके लिए पहले यूट्यूब ऐप्स को ओपन कीजिए, रिसेंट बटन को प्रेस करना है तो आपको यहाँ आपको जो यूट्यूब आइकन देखने को मिलेगा इस पर क्लिक करना होगा। आपको नजर आएगा open in split screen view, इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे स्प्लिट स्क्रीन में ये खुल जाएगा। नीचे की ओर किस ऐप्स को आप यूज करना चाहते हैं यहाँ आपको वो सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि मैं फाइल यूज करना है तो फाइल को मैं इस तरह से ओपन करूंगा, यहाँ से इसको परमिशन दे देंगे तो इस तरह से आप नीचे फाइल को यूज कर पाएंगे, ऊपर यूट्यूब को। चाहे तो किसी एक ऐप्स को आप ज्यादा एरिया में भी यूज कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक करके इस तरह से आप किसी एक ऐप्स को ज्यादा एरिया में भी ला सकते हैं। चाहे तो ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक कीजिए और यहाँ इस तरह से स्विच करना होगा तो आप यहाँ पर किसी भी ऐप्स को इस तरह से स्विच भी कर पाएंगे। इस फोन में फ्रेंड्स आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं, इन्हें हटा के आप जैसा नेविगेशन को सेट कर सकते हैं या फिर स्वाइप फ्रॉम बटन के लिए भी सेट कर सकते हैं। मतलब यहाँ से क्लिक करेंगे आप करके तो बैक बटन हो जाएगा, यहाँ होम बटन आ जाएगा, यहाँ रिसेंट ऐप, या फिर आप यहाँ से क्लिक करने पे भी बैक कर सकते हैं और यहाँ से भी क्लिक करने पे बैक कर सकते हैं। इस फीचर को लगाने के लिए, सेट करने के लिए setting में जाना होगा। setting में जाने के बाद आपको डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करने पे देखने को मिलेगा आपको नेविगेशन बार, यहाँ क्लिक कीजिए। जिसके बाद आप स्वाइप जेस्चर को सेट करना चाहते हैं तो स्वाइप जेस्चर पर क्लिक कर लीजिए। आपके स्वाइप जेस्चर इस फोन में सेट हो जाएंगे। एक लाइन आपको नजर आएगी, आप इसको भी हाइड कर सकते हैं इसको यहाँ से डिसेबल करने पर। अब यहाँ पे एक फीचर और आपको ओपन करना होगा जो कि रहेगा स्विच ऐप से when hint hidden, इसको आप इस तरह से ऑन कर लीजिए। अब जैसे कि किसी एक ऐप्स के अंदर है, एक ऐप से दूसरे ऐप्स में जाना चाहते हैं तो आपको इस तरह से क्लिक करना होगा। तो आप एक ऐप्स की मदद से दूसरे ऐप्स में कुछ इस तरह से मतलब चेंज हो सकते हैं। तो ये एक अच्छा फीचर आपको मिल जाता है इस फोन के अंदर, जेस्चर की मदद से इसका आप यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप टू फिंगर से अप करके किसी भी ऐप्स को स्प्लिट स्क्रीन में ऑन कर सकते हैं कुछ इस तरह से। जैसे कि आप यूट्यूब को स्प्लिट स्क्रीन में यूज करना चाहते हैं तो टू फिंगर से इस तरह से आप अप कीजिए, आपका स्प्लिट स्क्रीन ऑन हो जाएगा। इस फीचर को ऑन करना चाहते हैं तो आपको setting में जाना होगा। setting में जाने के बाद आपको यहाँ से देखने को मिलेगा आपका एडवांस फीचर। तो सिंपल आपको क्या करना है, इस एडवांस फीचर पर पहले क्लिक करना होगा। इसके बाद लैब्स पर क्लिक कीजिए, सभी ऑप्शन को ऑन कर लीजिए। इस फोन के अंदर आपको पॉपअप मिनी का भी ऑप्शन मिल जाता है तो आप उसको भी ऑन कर सकते हो। तो आपको पहले ये सभी फीचर ऑन करने होंगे। अब स्प्लिट स्क्रीन का यूज करने के लिए टू फिंगर से आप करने पे आप स्प्लिट स्क्रीन को कहीं भी ओपन कर सकते हैं, नीचे को किसी दूसरे ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे टू फिंगर से आप कर ही सकते हैं। अगर आपको किसी भी ऐप्स को पॉपअप मिनी में यूज करना है तो आप वो भी कर पाएंगे। जिसके लिए क्या करना है, किसी भी ऐप को आपको कुछ इस तरह से ओपन करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसका आइकन कुछ इस तरह से, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये देखने को मिलेगा ओपन इन पॉपअप व्यू, इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये पॉपअप में आ जाएगा। नीचे की ओर किसी भी ऐप्स को आप ओपन करा सकते हैं, ये आपका ऊपर इस तरह से रहेगा। आप चाहें तो इसको मिनिमाइज भी कर सकते हैं, पॉपअप में डाल सकते हैं। तो यहाँ क्लिक कर लीजिए आप, इस तरह से आपका ये पॉपअप चला जाएगा। आप कहीं भी किसी भी ऐप्स का यूज कर सकते हैं बहुत आसानी से। आप यहाँ जहाँ चाहें वहां इसको डायरेक्टली ओपन करा सकते हैं, इसका रिसाइज कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं और ओपन कर सकते हैं। तो क्लोज करने के लिए यहाँ क्लिक करके आप इसको डायरेक्ट क्लोज भी कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स जो फोन का वॉल्यूम अप बटन है इसको प्रेस करा के आप कॉल को आंसर कर सकते हो, पावर बटन को प्रेस करा के कॉल को कट कर सकते हो। यहाँ तक कि आपको इस फोन में ऐसे फीचर मिल जाते हैं जो कि आपके फोन पे ईयरफोन कनेक्टेड रहेगी या फिर फोन पे आपके ब्लूटूथ कनेक्ट रहेगी तो आपका फोन वो जो भी नाम से कॉल वगैरह आएगा उसको नाम लेके बताएगा कि इस नाम से आपकी कॉल आ रही है। तो इस फीचर को आप बहुत आसानी से ऑन कर सकते हैं। इसको ऑन करने के लिए आपको डायलर ओपन करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करके फिर से setting में चले जाना है। फिर आपको देखने को मिलेगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल, इस पर क्लिक करके आपको इस फीचर को ऑन करना होगा। अब आपके फोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आएगी वो नंबर आपका सेव रहेगा जिस नाम से, उस नाम से आपका फोन नाम लेके बताएगा कि इस नाम से आपकी कॉल आपको आ रही है। तो इस तरह से आप इस फीचर को ऑन करा के इसका यूज कर सकते हैं। दूसरा फीचर कुछ इसी तरीके से आपको मिलेगा, ये भी आपका ब्लूटूथ और आपकी ईयरफोन पर काम करेगा। तो इस फीचर को ऑन करने पर आपके फोन पर जैसे कि ब्लूटूथ से कनेक्ट रहेगा आपका फोन, तो दो सेकंड के बाद आपकी कॉल ऑटोमेटिकली फोन आंसर कर देगा। अगर ईयरफोन कनेक्ट रहेगी तब भी दो सेकंड के अंदर कॉल आंसर हो जाएगी और ब्लूटूथ कनेक्ट रहेगी तब भी दो सेकंड के अंदर कॉल आंसर हो जाएगी। तो ये फीचर आपके बाइक पे बहुत अच्छे से काम आ सकते हैं। अगर आप ज़्यादा बाइक वगैरह यूज़ करते हैं, ज़्यादा बाइक के लिए राइड वगैरह करते हैं, तो ये फीचर आपके काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकते हैं। अब वॉल्यूम अप बटन से आप कॉल को आंसर करना चाहते हो तो इस फीचर को ऑन कीजिए। आप कोई भी कॉल वगैरह आती है, आप उस कॉल को आंसर करना चाहते हो तो अप बटन को प्रेस करा के कॉल को आंसर कर सकते हो। इसी तरीके से आपको कॉल डिस्कनेक्ट करना पावर बटन से तो आप इस फीचर को ऑन कर लीजिए। आपको कॉल कट करना है तो आप पावर बटन को प्रेस कराएंगे, कॉल डिस्कनेक्ट भी आपकी हो जाएगी। आपको यहाँ से एक स्टेप वापस आना होगा तो देखने को मिलेगा आप call display when using apps. इसको जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा, तीन ऑप्शन आपके सामने होंगे। तो यहाँ पे आपका क्या है, जैसे किसी ऐप्स को आप यूज करते हैं, आपके फोन में कॉल्स आती है तो किस एरिया में आपकी शो होना चाहिए वो ऑप्शन आपके सामने है। आप चाहते हैं किस तरह से कॉल आनी चाहिए, कोई भी ऐप्स आप यूज कर रहे हैं तो यहाँ से आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, फुल स्क्रीन या फिर आपकी स्मॉल पॉपअप या फिर मिनी पॉपअप, जो भी आपको अच्छा लगे आप यहाँ आके सेट कर सकते हैं। जब भी कोई कॉल वगैरह आएगी किसी ऐप्स का आप यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे उसी तरह की आपकी कॉल यहाँ पे स्क्रीन पर शो कराई जाएगी। चलिए फ्रेंड्स अब इस फोन के एडवांस फीचर के बारे में जानते हैं। अगर फ्रेंड्स अभी तक इस फोन का कोई सा ही फीचर आपको अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट कर जरूर से बताइए, वीडियो कैसा अच्छा लगा ये भी मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं। चलिए उसके लिए आपको जाना होगा फोन की setting में। फोन की setting को आप ओपन कीजिए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने पे आपको एडवांस फीचर में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पे सबसे टॉप में देखने को मिलेगा आपको लैब्स, जिसके बारे में पहले बता चुके हैं। फिर आता है यहाँ पे साइड की। साइड की पे क्लिक करके आप पावर बटन को दो बार प्रेस करा के किसी भी ऐप्स वगैरह को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह से आपका सेलेक्टेड रहेगा, तो सेलेक्ट रहता तो दो बार आप पावर बटन को प्रेस कराएंगे तो आपका जो कैमरा ऐप्स है वो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। डायरेक्टली कैमरे ऐप्स को कुछ इस तरह से आप ओपन कर सकते हो। यहाँ पे आप किसी भी फेवरेट ऐप्स को भी लगा सकते हैं इसको हटा के। तो चाहे तो उसको लगाने के लिए आपको ओपन ऐप्स पर सेलेक्ट करना होगा। अब किस ऐप्स को आप लगाना चाहते हो उसको सेलेक्ट कीजिए। अब जैसे मैंने टॉर्च के लिए सेलेक्ट किया है, अब मैं दो बार पावर बटन को प्रेस करूंगा, मेरी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। अब दो बार प्रेस करेंगे पावर बटन को तो जो भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किया है वो आपका डायरेक्टली यहाँ से एक्सेस हो जाएगा। तो किसी भी ऐप्स को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने कैलकुलेटर को सेलेक्ट किया, अब कैलकुलेटर को ओपन करना चाहते हैं, दो बार पावर बटन को प्रेस करेंगे, कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। तो फास्टली किसी भी ऐप्स को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, सभी ऐप्स यहाँ सपोर्ट मिल जाएंगे। तो जो भी ऐप्स आपको रखना है पावर बटन से प्रेस कराने पे वो डायरेक्टली आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। जब आप एक स्टेप वापस आते हैं तो मोशन एंड जेस्चर देखने को मिलेगा। यहाँ क्लिक करके आपको इस फोन के बहुत ही यूजफुल फीचर मिल जाते हैं। सबसे पहला फीचर है लिफ्ट टू बैक। इस फीचर को जब आप ऑन करेंगे तो फोन आपका जैसे कि कुछ इस तरह से टेबल पे रखा होता है, जैसे आप इसको पिकअप करेंगे स्क्रीन इसकी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। अभी आपने देखना स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो गई तो पिकअप करते ही आपके फोन की स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाया करेगी। अगर आप इस बार लिफ्ट टू बैक वाले फीचर को ऑन करेंगे। दूसरा ऑप्शन रहेगा double tap to screen on. इसको आप ऑन करने पे डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन करा सकते हैं। जैसे कि स्क्रीन ऑफ है, डबल टैप कीजिए, स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से इस फीचर को ऑन कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से आप स्क्रीन को ऑफ भी कर सकते हैं। तो इस फीचर को आपको ऑन करना होगा। तो अब आप डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ कर पाएंगे, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर पाएंगे। तो यहाँ पे और भी फीचर आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगे, जैसे कि keep screen on when viewing. इस फीचर को ऑन करने पे आपकी जो फोन की वीडियो वगैरह रहेगी वो आप यहाँ पे स्मार्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप किसी वीडियो का व्यू कर रहे हैं और आपने जैसे निगाह हटाई वैसे ही ऑटोमेटिकली वो वीडियो पुश हो जाएगी। ये एक यूनिक फीचर है इस फोन का, जिसका आप इस फोन के अंदर बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप कंटिन्यू किसी भी चीज को वॉच कर रहे हैं, वॉच करते करते आपका ध्यान कहीं और चला गया, आपने निगाह हटाई जैसे फोन से, ऑटोमेटिकली वीडियो आपकी पोस्ट हो जाएगी। ये काफी एडवांस फीचर इस फोन के अंदर आपको मिल जाएगा। इस यहाँ पे एक और फीचर रहेगा अलर्ट व्हेन पिकअप फोन, या इस फीचर को ऑन करने पे आपके फोन पे कोई मैसेज या फिर रिंगटोन वगैरह, मिस कॉल वगैरह पड़ी होगी और आप फोन को जैसे पिकअप करेंगे आपका फोन हल्के से वाइब्रेट हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि फोन पे कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह है जिसके बारे में आपको ये फोन अलर्ट कर रहा है। तो इस तरह से आप इस फीचर के बारे में जान सकते हैं। एक इसी तरीके से और फीचर मिल जाता है यहाँ पे आपको टर्न ऑन ओवर म्यूट का। इस फीचर को ऑन करने पे आपके फोन पे कोई भी कॉल्स वगैरह आती है या फिर अलार्म बोलता है आपके फोन पे, जैसे आप फोन को पिकअप करते हैं वैसे ही वो जो भी आपकी आवाज़ चलेगी फोन के अंदर, जो भी आवाज़ आ रही है मतलब रिंग हो रहा होगा आपका फोन, वो ऑटोमेटिकली म्यूट हो जाएगा जैसे ही फोन को पिकअप करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको फिंगर सेंसर जेस्चर का एक ऑप्शन मिल जाता है। इसको ऑन करा के आप अपने स्लाइड बार को कुछ इस तरह से ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप इस तरह से इसको आप ओपन करा सकते हैं। तो अपने फिंगरप्रिंट को इस तरह से स्लाइड डाउन करना है तो आपका जो नोटिफिकेशन बार है कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ से किसी भी कंट्रोल को आप इस तरह से कंट्रोल करा सकते हैं, इसे अप कर सकते हैं, इसे आप डाउन करा सकते हैं। तो ये आपको एक एडवांस फीचर फिंगरप्रिंट की मदद से एक्सेस करने का मिल जाता है। आपको यहाँ से एक स्टेप वापस आना होगा तो देखने को मिलेगा वन हैंडेड मोड। इसको ऑन करने पे आप इस फोन के अंदर इस फोन की स्क्रीन को वन हैंड से यूज कर सकते हैं। अगर आप इस फोन में जैसा नेविगेशन यूज है तो आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, आपका फोन वन हैंडेड मोड पे आ जाएगा। अब एक हाथ से बहुत आसानी से इसको आप यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप इसको लेफ्ट हैंड साइड भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस आइकन पर क्लिक करके इसको लेफ्ट हैंड साइड कर सकते हैं। राइट हैंड साइड के लिए यहाँ पर क्लिक करके आप इसको राइट हैंड साइड भी कर सकते हैं। चाहे तो इसको आप हटा भी सकते हैं, फुल स्क्रीन में भी ला सकते हैं, जिसका ब्लैंक एरिया पर क्लिक कर दीजिए, ऑटोमेटिकली स्क्रीन आपकी फुल हो जाएगी। अगर आप नेविगेशन का यूज कर रहे हैं, बटनों का यूज कर रहे हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करके बटन को सेलेक्ट कीजिए। बटन को सेलेक्ट करेंगे तो दो बार होम बटन आपको प्रेस करना होगा, आपके यहाँ पे बटन से ही वन हैंडेड मोड ऑन हो जाएगा। इसके अलावा अगर जेस्चर से यूज कर रहे हैं तो सिंपल आपको डाउन करना है, इस तरह से क्लिक करके आपका वन हैंडेड मोड पे फोन चला जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है स्क्रीनशॉट। इस पर क्लिक करके आप स्क्रीनशॉट की setting कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे delete after sharing from tool bar, इसको ऑन करेंगे, जो भी स्क्रीनशॉट आपने लिया है उसको आप अगर एडिट कर लेते हैं तो ओरिजिनल इमेज आपका यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पे इस फीचर का यूज कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आपका स्टेटस नेविगेशन बार का, अगर ये ऑन रहेगा तो स्क्रीनशॉट जो भी आपने लिया है तो यहाँ नेविगेशन आपके शो होते हैं, वो उस आपका जो भी स्क्रीनशॉट होगा उसमें वो शो नहीं होंगे अगर इस फीचर को ऑन करके रखेंगे। और चलिए आपको बता दें इस फोन में स्क्रीनशॉट आप किस किस तरह से ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के लिए फोन का volume down button and power button आपको एक साथ प्रेस करना है, प्रेस एंड होल्ड नहीं करना है। सिंपल दोनों को बटन को इस तरह से पकड़ना होगा और इस तरह से क्लिक करना होगा। आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को फिर ले पाएंगे। इस फोन में आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट को भी बहुत आसानी से बना सकते हो, जिसके लिए आपको जाना है लॉन्ग स्क्रीनशॉट।
एरिया में। अब जैसे कि हम setting में आ गए, setting में एक बार में इसका स्क्रीनशॉट बहुत आसानी से बना सकते हैं, जिसके लिए दोनों बटन एक साथ प्रेस करने होंगे तो स्क्रीनशॉट आ जाएगा। लॉन्ग करने के लिए आप इस पर क्लिक कीजिए, ये ऑटोमेटिकली स्क्रॉल हो जाएगा। और लॉन्ग करना है इस पर क्लिक कर लीजिए और लॉन्ग हो जाएगा। जितना लॉन्ग करना है क्लिक करते जाइए, ये लॉन्ग हो जाएगा। इस तरह से लॉन्ग स्क्रीनशॉट बना सकते हैं। चाहे तो इस फोन के अंदर क्रॉप स्क्रीनशॉट को भी ले सकते हैं। क्रॉप स्क्रीनशॉट को लेने के लिए जैसे कि केवल इसके साइड का स्क्रीनशॉट चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना है, पहले एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ इस आइकन पर क्लिक करना होगा तो आपका स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप जितना एरिया का स्क्रीनशॉट चाहते हैं उसको सेलेक्ट कीजिए कुछ इस तरह से, और यहाँ पे कुछ एडिट वगैरह करना चाहें तो वो भी कर पाएंगे। तो यहाँ पेंसिल पर क्लिक करके किसी भी पेंसिल को आप ले सकते हैं इस तरह से, उसका कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कलर आपको यहाँ पर अच्छा लगता है। अब इसके बाद आप जिस एरिया का अपना कलर वगैरह शो कराना है या जो भी ऐप्स वगैरह शो कराना है यहाँ पे आप इसको एडिट कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेव करने के लिए इस आइकन पर क्लिक करना होगा, ये आपका सेव हो जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स किसी भी ऐप्स का आप डुअल ऐप्स भी कर सकते हैं। डुअल ऐप्स को बनाने के लिए आपको जाना होगा फोन की setting में। फोन की setting को ओपन कीजिए, स्क्रॉल डाउन कीजिए और आपको एडवांस फीचर पर फिर से क्लिक करना है। यहाँ देखने को मिलेगा डुअल मैसेंजर, इस पर क्लिक करके जो भी ऐप्स आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं उनका इस फोन के अंदर डुअल ऐप्स बना सकते हो। तो किसका बनाना चाहते हो आप यहाँ क्लिक करके यहाँ पे ओपन कर लीजिए, आपका डुअल ऐप्स उसी ऐप्स का बन जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको एड्स पैनल देखने को मिल जाता है, जिसका यूज करके किसी भी ऐप्स को आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जो भी आपके फेवरेट ऐप्स रहते हैं यहाँ से आप इस तरह से उनको एक्सेस कर पाएंगे। तो एड्स पैनल को ऑन करने के लिए आपको पहले setting में जाना है, स्क्रॉल डाउन करके डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर से स्क्रॉल डाउन करना है। फिर आपको यहाँ देखने को मिलेगा एड्स पैनल, इसको आप ऑन कर लीजिए। इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे एक लाइन आपको दिखेगी, आप इसको इस तरह से जब ओपन कराएंगे तो यहाँ आपके ऐप्स देखने को मिल जाएंगे। जो भी आप ऐप्स को यहाँ पर रखना चाहते हो अपने हिसाब से उसको कस्टमाइज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको पेंसिल आइकन पर क्लिक करना होगा। अब जो भी ऐप्स आपको यहाँ से रिमूव करने हैं यहाँ क्लिक करके उसको रिमूव कर सकते हो। इसके अलावा किसी भी ऐप्स को आप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके उस ऐप्स को आप सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आप डेली यूजेस में ज़्यादा यूज करते हैं उनको आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। किसी भी ऐप्स के अंदर है आप, जैसे कि आप setting में, setting में से किसी ऐप्स को आप डायरेक्ट एक्सेस करना चाहते हैं तो यहाँ से एक एड्स पैनल को ओपन करा के किसी भी ऐप्स को आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। तो ये एक अच्छा फीचर इस फोन के अंदर आपको मिल जाएगा एड्स पैनल का। इस फोन पे कोई भी नोटिफिकेशन आती है और आप चाहते हो आपके फोन की जो रिंग लाइट रहती है वो ऑन हो जाए, मतलब आपके फोन पे पता चलेगा ये आपका यूनिक तरीके का आपका डिस्प्ले दिखना चाहिए, तो आप यहाँ पे नोटिफिकेशन बार में अपने जो एड्स लाइट होती है उसको ऑन करा सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग तरीके के आप इफेक्ट्स को स्क्रीन पे ऑन कर सकते हैं। इसको सेट करने के लिए आपको setting में जाना होगा। setting में जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर नोटिफिकेशन, इस पर आप क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करेंगे आपको नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल दिखेगा, यहाँ क्लिक करना है, एड्स लाइट स्टाइल के लिए क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके की स्टाइल देखने को मिलेंगी। जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसका जो कलर देखने को मिल रहा है इसका भी आप कलर्स को बदल सकते हैं। इसको बदलने के लिए कलर्स पे पहले क्लिक कीजिए, यहाँ कलर के लिए सेलेक्ट कीजिए।
किस कलर को आप सेट करना चाहते हो उस पर आपको क्लिक करना होगा, तो उसी तरीके का आपका कलर्स होगा जब आपकी नोटिफिकेशन आपके फोन पे आएगी। इस तरह से आपको एडवांस पे पहले क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपका टेम्परेचर का ऑप्शन, यहाँ पे आप कितने ज़्यादा टाइम तक रखना चाहते हो वो ऑप्शन, कितनी जल्दी यहाँ पे बंद होना चाहिए, इसको आप सेट कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे अपने हिसाब से कर सकते हैं। और यहाँ पे ये भी सेट कर सकते हैं किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आना चाहिए, किससे आप नहीं आना चाहिए, ये भी आप ऑन ऑफ यहाँ पे आके कर सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको हाइड ऐप्स का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ऐप्स को हाइड करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके setting में जाइए। setting में जाने पे हाइड ऐप्स देखिएगा, यहाँ क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करके किसी भी ऐप्स को आप हाइड कर सकते हो, जिसके लिए आपको पहले इस तरह से सेलेक्ट करना होगा और यहाँ डन करना होगा। तो जो भी ऐप्स आपने सेलेक्ट किया है वो हाइड हो जाएगा। आप इसको एक्सेस करने के लिए आपको स्क्रीन से पहले वो ऐप्स को यहाँ पे लगाना पड़ेगा, तो भी आप इस फोन के अंदर दोबारा से उसको एक्सेस कर पाएंगे। मतलब अनहाइड करने के बाद ही एक्सेस इस फोन के अंदर दूसरे ऐप्स को आप कर पाते हैं। तो अनहाइड करने के लिए setting में जाके आपको फिर से वही ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आने के बाद आपको अनसेलेक्ट करना होगा और डन करना होगा। तो स्क्रीन पर आने पे अब आप इस ऐप्स को यूज कर सकते हैं। इस फोन में फ्रेंड्स अपने फोटो और वीडियो को भी हाइड कर सकते हो और इस फोन में ऐप लॉक भी आप सेट कर सकते हो, जिसके लिए आपको इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा यहाँ पे सिक्योर फोल्डर। इस सिक्योर फोल्डर को आपको साइन इन वगैरह करना है, जिसके बाद आप यहाँ पे लॉक वगैरह लगा के अपने ऐप्स को लॉक कर सकते हो, अपने फोटो वीडियो हाइड कर सकते हो। बहुत आसानी से इस ऐप्स की मदद से आप उनको एक्सेस भी कर सकते हो। इस फोन में फ्रेंड्स आपको डार्क मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है। उसको ऑन करने के लिए आपको कंट्रोल पैनल ओपन करना है। यहाँ डार्क मोड आप डायरेक्टली सेट कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप कोई setting वगैरह करना चाहते हो डार्क मोड की, तो आपको setting में जाना होगा। setting में जाने के बाद आप डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करने पे आपको डार्क मोड यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आके आपको यहाँ पे डार्क मोड पर पहले क्लिक करना है। डार्क मोड आप यहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट सेट कर सकते हो। setting करने के लिए आप डार्क मोड पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ से आप शेड्यूल को सेट कर सकते हैं। आप चाहते हैं सनसेट टू सनराइज को सेट करना तो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा, आप इसको ऑन कर लीजिए। अब जैसे ही दिन निकलेगा ऑटोमेटिकली बंद हो जाया करेगा डार्क मोड, और नाइट होगी वैसे ऑटोमेटिकली ऑन हो जाया करेगा। तो इस तरह से सनसेट टू सनराइज के लिए भी आप सेट कर सकते हो। इस फोन में आपको आई कंफर्ट भी देखने को मिल जाता है, मतलब आई केयर भी आप इस फोन के अंदर ऑन कर सकते हो, जिसको आप यहाँ से ऑन करके इसको यूज कर सकते हैं। इसको भी आप सेम इसी तरह से शेड्यूल भी कर सकते हैं। तो शेड्यूल पर क्लिक करके आप सनसेट टू सनराइज के लिए सेट कर सकते हैं, या फिर आप कस्टम पर क्लिक करके अपने हिसाब से जिस टाइमर को ऑन करना चाहते हैं उसी टाइम ये ऑन हो जाया करेगा। तो इस तरह से आप इसको भी बहुत आसानी से ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ जो कलर टेम्परेचर है वो कितना आप रखना चाहते हैं वो भी ऑप्शन आपके सामने, कितना आप कूल और कितना आप वार्म रखना चाहते हैं, इसको आप यहाँ के सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। इस फोन में फ्रेंड्स आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, जिसका आप यूज करने के लिए आपको यहीं पे आ जाना है डिस्प्ले ऑप्शन पे और मोशन स्मूथनेस के लिए क्लिक करना है। आप इस फोन को 120 हर्ट्ज के साथ यूज करना चाहते हो तो आपको यहाँ सेलेक्ट करके रखना है। अगर स्टैंडर्ड के लिए आप सेलेक्ट करेंगे तो इस फोन का आपका 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट ऑन हो जाएगा। इसको अप्लाई करने पे आप 60 हर्ट्ज का यूज कर पाएंगे। 120 का यूज करना है तो आप इस पर क्लिक करके रखिए, आपका 120 रिफ्रेश रेट ऑन हो जाएगा। यहाँ से स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की ओर जाते हैं तो आपको टच सेंसिटिविटी का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको ऑन करके रखना है।
आप कोई टेम्पर्ड वगैरह आप स्क्रीन के ऊपर प्रोटेक्ट करेंगे, मतलब लगाएंगे प्रोटेक्शन कोई भी स्क्रीन पर, तो आपकी स्क्रीन है वो आपकी स्मूथ तरीके से काम करेगी। तो इसका आप इस फीचर का इस तरह से यूज भी कर पाएंगे। इस फोन में आपको दिया गया है 50 मेगापिक्सल का एक बैक कैमरा, जिसका आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। उसकी कुछ setting मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो आप कैमरे ऐप्स को जब ओपन करेंगे इसका एरिया कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप इसकी फुल स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा आप रेजोल्यूशन वगैरह को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी बदल सकते हैं, जिसके लिए आप setting आइकन पर पहले क्लिक कीजिए और यहाँ आने पे आपको यहाँ पे रेजोल्यूशन वगैरह और वाटर मार्क वगैरह ऑन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। वाटर मार्क को ऑन करने के लिए यहाँ से आपको ऑन करना होगा। जो भी आपका वाटर मार्क रहेगा आप यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो, नाम लगा सकते हो। अब जैसे कि यहाँ टाइम एंड डेट को भी शो कराना चाहते हो आपका स्क्रीन पर, तो यहाँ क्लिक करके उसको भी शो करा सकते हैं कि किस टाइम ये आपका फोटो क्लिक हुआ था। इसके अलावा आप रीनेम वगैरह कर सकते हैं जिसका आपके फोन का नाम है। इसके बाद आप अपना नाम सेट करना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पे आके इस तरह से क्लिक कर लीजिए, आपका ये भी सेव हो जाएगा। आप फोटो को क्लिक करने पे ये नाम आपके फोटो पर शो कराया जाएगा। तो यहाँ से इस तरह से क्लिक करने पे अब आप देख पाएंगे अपने फोटो पर अपना नाम और टाइमिंग सहित यहाँ पे आपको देखने को ये मिल जाएगा। इस तरह से आप इसको भी यहाँ बहुत आसानी से सेट कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको कैमरे के अंदर काफी अच्छे फिल्टर्स देखने को मिल जाते हैं, जिनका यूज करके आप अपने फोटो की जो पिक्चर क्वालिटी है उसको बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फिल्टर्स पर क्लिक करके अलग-अलग तरीके के फिल्टर्स देखने को मिलेंगे। फिल्टर में आपको फोटो अच्छा दिखाई दे, आप उसी फिल्टर को सेट करके अपने फोटो को क्लिक कर सकते हैं। तो जो भी आपका पिक्चर क्वालिटी रहेगी वो आपको एक अच्छी तरीके से यानी एक यूनिक तरीके से आपको फोटो वो देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट का भी सपोर्ट मिल जाता है, मतलब ब्लर फोटो आप इस फोन के अंदर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जो ब्लर की सेंसिटिविटी है वो कितनी ज़्यादा होनी चाहिए आप यहाँ पे वो नंबर के हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए आपको वीडियो पर क्लिक करना होगा। वीडियो आप किस क्वालिटी की रिकॉर्ड करना चाहते हैं उसके लिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। Full H D and H D दोनों का सपोर्ट मिलेगा। जिस क्वालिटी की वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके आप कर सकते हो। मोड पर क्लिक करने पे आपको यहाँ पे अलग-अलग तरीके के मोड मिल जाएंगे, जैसे कि प्रो मोड। प्रो मोड पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से आईएसओ को सेट कर सकते हैं, ईबी को सेट करना कर सकते हैं। अब जैसे किसी कंडीशन में ऐसा होता है लाइट बहुत कम रहती है तो आपको ईबी पे सेलेक्ट करके अपनी ब्राइटनेस कुछ इस तरह से बढ़ा लेनी है तो आपकी ब्राइटनेस काफी हाई हो जाएगी। तो जो आपका लो लाइट की कंडीशन रहेगी उसमें फोटो आप इस फोन के अंदर अच्छा ले पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे स्लोमो। तो स्लोमो वीडियो बनाने के लिए मोड पर क्लिक करके स्लोमो पर क्लिक करना है, आप स्लोमो वीडियो इस फोन के अंदर बना पाएंगे। अगर माइक्रो फोटो वगैरह आप क्लिक करना चाहते हैं तो माइक्रो पर क्लिक करके किसी भी आप छोटी एरिया का मतलब काफी नजदीक से किसी भी फोटो का बहुत अच्छे से क्लियरिटी ले पाएंगे। तो माइक्रो का काफी अच्छा सपोर्ट इस फोन के अंदर आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे मोड पर क्लिक करके आपको नाइट का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब नाइट मोड काफी अच्छा है इस फोन का। नाइट में जब फोटो वगैरह क्लिक करेंगे तो नाइट को ऑन कर, करना है आपको नाइट मोड और यहाँ से फोटो क्लिक करना है। तो कुछ टाइम वगैरह ये लेगा फोटो, जिसके बाद आप इस फोटो को देखेंगे तो काफी अच्छी क्लियरिटी वगैरह इस फोन नाइट फोटो की आपको देखने को मिल जाएगी। इस फोन की लॉक स्क्रीन को आप बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो उसको आपको करने के लिए आपकी जो setting है उसमें जाना है और स्क्रॉल डाउन करके लॉक स्क्रीन पर क्लिक करना है।
यहाँ पे आने के बाद आपको लॉक स्क्रीन दिखेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे जो क्लॉक्स आप देख रहे हैं इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, इसको रिसाइज वगैरह कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करने के लिए इस पर क्लिक करना होगा। आपके जितने तरीके की क्लॉक्स आप स्क्रीन पर लगा सकते हैं वो देखने को मिल जाएंगी। अब जिस टाइप की आपको क्लॉक अच्छी लगती है उसको आप सेट करना है और आप इस तरह से उसको लार्ज कर सकते हैं। इसका फॉन्ट वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, ये ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि आपने सेलेक्ट किया, इसका फॉन्ट यहाँ से क्लिक करके आप बदल सकते हैं, जो भी फॉन्ट आपको अच्छा लगे। यहाँ तक कि आप इसका कलर भी बदल सकते हैं, कलर आपको नीचे की ओर मिल जाएंगे, जो भी कलर आपको अच्छा लगे यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, अपने फेवरेट कलर को सेट कर सकते हैं। जो भी आपका फेवरेट कलर रहेगा उसको सेलेक्ट करना है आपको कुछ इस तरह से, तो आपका ये लॉक स्क्रीन पे देखने को मिलेगा। यहाँ आपको जो दो ऐप्स देखने को मिल रहे हैं इनको भी आप रिप्लेस कर सकते हैं। रिप्लेस करने के लिए इस तरह से इस पर क्लिक करना है, फिर प्लस के आइकन पर जाना है। अब जिस भी ऐप्स को आप सेट करना चाहते हो उसको आप सेलेक्ट कीजिए कुछ इस तरह से, तो यहाँ पे आपकी फ्लैश लाइट सेट हो चुकी है। और इसके अलावा कैमरे भी ऐप्स को हटा के आप चाहें तो कैलकुलेटर को ऑन करा सकते हैं या फिर वॉइस रिकॉर्डर को ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं, इस पर क्लिक करके आप मोबाइल नंबर वगैरह सेट कर सकते हैं स्क्रीन के लिए। ये आपको इस तरह से देखने को मिलेगा कुछ लॉक स्क्रीन होने पर। लॉक स्क्रीन पे इस तरह सेट करने पे आप लॉक स्क्रीन करके देखेंगे तो स्क्रीन पे कुछ इस तरह से आपको इन्फॉर्मेशन ये देखने को मिल जाएगी। इस फोन में फ्रेंड्स आपको फ्लैश नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है। जब आपके फोन पे कोई भी नोटिफिकेशन आए और जब आपकी फ्लैश लाइट है वो ऑन हो तो आप उसको ऑन करा सकते हैं। यहाँ तक कि जो आपकी फ्लैश लाइट जब ब्लिंक होगी तो आपकी जो स्क्रीन है इस पर भी आपको एक इफेक्ट्स होगा। उस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो आपको चले जाना होगा फोन की setting में। इसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए। स्क्रॉल डाउन करने पे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी, इस पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करके आप एडवांस setting पर क्लिक कीजिए, जिसके बाद फ्लैश नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप इसको ऑन कर देंगे तो आपकी स्क्रीन की जो बैक फ्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगी। अब स्क्रीन इफेक्ट्स को भी आप ऑन करना चाहते हैं तो इस फीचर को ऑन कीजिए। जब आपके फोन पर नोटिफिकेशन आएगी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपकी स्क्रीन और आपकी फ्लैश लाइट ऑन होगी। तो इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप ये भी सेट कर सकते हैं किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आए तब आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो, तो आप सेलेक्ट ऐप्स पे जाके उसको भी सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक यूनिक फीचर ये मिल जाता है इस फोन के अंदर फ्लैश नोटिफिकेशन का। जो भी ऐप्स की आप चाहते हैं, जैसे कि आपका व्हाट्सअप से कोई भी नंबर से आपकी मतलब व्हाट्सअप की ऑन करना चाहते हैं फ्लैश लाइट को, तो यहाँ पे आप उसी को सेलेक्ट कीजिए, तो उसी पे ही आपको फ्लैश लाइट ऑन होगी जो भी आप आपने सेलेक्ट किया हुआ जिस पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगी। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूनिक फीचर इस फोन के जिनके बारे में आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूं। आशा करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हो नए नए अपडेट के बारे में जानना इस फोन पे कब कब अपडेट आपको मिलेंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि नए नए अपडेट की जानकारी इसी चैनल पर आपको मिलेगी। उन अपडेट में कौन कौन से नए फीचर आपके ऐड हुए हैं उनके बारे में पता चलेगा। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.